यह आज से तो लॉकडाउन स्टार्ट है, क्या हमारा ओफिस भी बंद होगा? क्या करूँ? पूछूँ? चलो निहा से पूछती हूँ हलो? हाँ, निहा? यह हमारा ओफिस खुला है क्या? हाँ, नियूज में तो आ रहा है कि लॉकडाउन स्टार्ट हो गया आज से, तो ओफिस तो ओपन नहीं होना चाहिए ना? सही कह रही है, हमारा ओफिस तो संडे भी खुला रहता है, तो लॉकडाउन तो पता नहीं क्या, सर पे क्या असर पड़ा होगा लॉकडाउन का? अच्छा, फोन करके पूछ ले ना? अच्छा, चल मैं ही पूछ लेती हूँ, तेरी तो ना, सर के नाम पे ना दन चाहती है, चल ना, पूछ लेती हूँ, तो रहा है, चल रहा हाँ, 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 बताती हूँ, बताती हूँ हालो हलो गुद मॉनिंग सर सर हमारा ओफिस ओपेन है क्या नहीं लोगडाउन है तो वर्क प्रों भूम होगा अच्छा वर्क प्रों होम हाँ सर कोई इश्यू निया कोई इश्यू निया सर वर्कोजे मेल करते रहे ला यह सर यह सर हम सारी ड्रॉइंग सर क्या आपको आज शाम को मेल कर देंगे यह सर ओके सर थांक्यू सर यह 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 रोज रोज की जंजट ट्राफिक और लेट नाइट कमिंग इन सब से अफुरसब यह साथ बच गए चलो आज के दुकान बंग हो गया काम इस अलड़ी 7 अफिस दाव सेव कर दो फाई को सब्सक्राइब यह वो शक्षिन कट कर दिया हाँ सर वो तो हो गया मेरा काम ओके एक फ्लॉर प्लान और करना है सर बट इस अलड़ी 7 अफिस को ओ गया ना अरे वर्क फ्रोम हो में आप तो ट्रेवल टाइम तो बच रहा है घर पर ही तो रहना है आपको कौन सा इदर उदर कहीं जाना है तो कर दीजिए या अरे पर लाएगर आपक को हो गई ना सालरी नहीं आई सर से पूछते हूं कि सालरी कब तक डिलबाएंगे हलो ये सर ये सर वो फाइल मैंने मेल कर दी सर वो सालरी के लिए पूछना था कि सालरी कब तक आईगी इस बार सेलरी रहे हाफ मिलेगी जब तक लॉगडौन चल्रहहे वहारी हाफ स्प्सालरी क्यों ? आपको तो पता है ना इस ताइम क्या सीन चल रहा है अभी क्लाइंट से पेमेंट आ नहीं रही है आप सो जब तक लगडून चल रहा है तब तक तो हाफ सेलरी मिलेगी प्लीज मैनेज अच्छा जो सुबह वाला काम था ना उसको फटा-फट से मुझे मेल कर दो क्लाइंट वेट कर रहा है हाँ सेलरी हाफ सेलरी काम करके दो लेकिन सैलरी के नाम पर हाफ सेलरी यार मैं भी अगर बॉस होती न तो लॉकडाउन के टाइम पर कितना मज़ा आता नहीं घर पे बैठके आराम से नोटे गिन रहे होती और आश कर रहे होती काश यार मैं जल्दी से न अपने ओफिस खोल के बॉस बन जाओ हालो हां वो पेमेंट तो क्या हुआ आई कि नहीं आई अच्छा चलो कोई बात नहीं यार उस पेमेंट का फड़ा फूब तरगा हो यार समझ नहीं आ रहा है तो मैं के लिटन की नहीं पारी हो और इस लाइक प्रॉब्लम यार मतलब ठीक है देखो उसको चलो यार मेरे पा हाँ हा बरि बस आप ही का काम करवा रहे हैं मतलब आपका काम आप समंग जेशे में जाएगा आपको आपका काम आपको पाव खाली अ कल मोर्नंग में आपि एलेवन ओ प्लॉप हाँ 24 जीजी जी जी उलेक टा म rhyme all date हाँ जी सर बिल्कुल दन, स्थेट्न, परण पर अचार हो जायगास बस आपका हबाब चल रहा है आपटेंशन बत लिए हाँ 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 अच्छा सर वह पेमेंट के लिए जरा बोलना था अगर पेमेंट आप कर देते तो नहीं सर देखे साइट पे आके तो आपको पता है लोग डोन चल रहा है तो साइट पे आको पेमेंट लेना थोड़ा पॉसिबल ही होगा आप अकाउंट में अलबा दीजिए न मुझे भी लोगों को सावरी देनी है सर सर अगर करबा देते तो अच्छा होगा हाँ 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 सर बिल्कुल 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 सर आप काम की बिल्कुल चिंता मत करिए काम आपको मिल जाएगा अभी दर तो हमने आपको अंटाइन काम दिया है न सर आगरे मिल जाएगा आप चिंता क्यों कर रहे हैं नहीं नहीं से आप उसकी रूपकों चंता मत करिये आपने काम करिये अच्छा 50% पेमेंटी करवा दीजो जी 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 चीक है सर ओके सर बाय से टेक केर उफ इसा हेड़ेग हलो येस नहां ड्रॉइंग्स क्यों नहीं आई अभी तक क्या मतलब है हो नहीं पाई है क्लाइंट इस वेडिंग देर यार क्लाइंट ने फोन करकर कि मेरा खून चूस के रखा हुआ है और आप बोल रहे हो कि जह है रॉइंग्स कंप्लीट महीं है हा तो लॉकडाउन है तो क आपको सारवी दे पाऊंगी ना आप धेजो यार फटा फटा फट मैं कुछ नहीं जानती हो आप रात लगाए आप दिन लगाए वोटेवर लिग बट एट एट एनी कोस्ट मुझे ड्रॉइंज कल मौने में तेनो क्लॉक तक चाहिए एट एट एनी कोस्ट आइनी कोस्ट आपको लगता है ना लॉक डाउन है तो यार बहुत बड़े खुश होंगे बट बॉसस की भी लगी पड़ी है एंप्लॉईज बॉसस को लग रहा होगा एंप्लॉईज जैना वो घर पे पड़े हैं कितने आराम से होंगे तो चलो ना काम का प्रेशर डालते हैं मैं अचली यह सोच रही थी कि मैं भी एक प्राक्टरसंग आर्केटेक्ट हूँ तो एक वीडियो इस पे भी बनाते हैं यार कि क्या चल रहा होगा ना किसी एंप्लॉई की लाइफ में और एक बॉस की लाइफ में क्या चल रहा है वो तो मुझे पता ही है तो प्लीज गाईस कॉमेंट करके ज़रूर पताएगा कि आपकी लाइफ कैसे चल रही है और अगर आप एक आर्केटेक्ट हैं चाहे आप एक बॉस हो या आप एक एंप्लॉई हो प्लीज मुझे ज़रूर बताएगा कि आपका बीतावा लॉकडाउन कैसा गया तब तक के लिए मैं चलती हूँ